Hello everyone, welcome to Splendid Moms, जहां मैं रिव्यू करती हूं kindergarten books from prominent schools, strategies and tips के आप बच्चों को किस तरह से घर पे पढ़ा सकते हैं और इसके अलावा सम फोनिक अवेयरनेस वीडियोस। आज हम बात करेंगे English reading के बारे में। सिर्फ बहुत पेरेंट्स के कमेंट आते हैं कि हमारा बच्चा ग्रेड टू में आ गया है, ग्रेड थ्री में आ गया है, मैम अभी तक पढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, English reading करने में बहुत डिफ़िकल्टी हो रही है। This is very common, अक्सर ऐसा होता है क्योंकि English is a huge language, like a ocean, जिसमें इतने सारी वोकेबलरी वर्ड्स हैं, न्यू न्यू वर्ड्स हैं और हर वर्ड पे मैक्सिमम वर्ड्स पे फोनिक रूल्स फिट ही नहीं बैठते, है ना। कुछ वर्ड्स में एक लेटर का साउंड एक तरह का होता है, कुछ में एक तरह का होता है, बट ये सारी चीज़ें एक दो दिन में बच्चे नहीं सीख सकते। आपको पहले सबसे पहली चीज़ जो आपको करनी है वो है कि बच्चों को रेगुलरली रीड करवाए। तो एक दो दिन में कुछ नहीं होगा, दो से तीन महीने मिनिमम आप प्रैक्टिस करवाइए। डेली मिनिमम वन पैरा उनको थ्री टाइम्स पढ़ना है, तो डेली तीन बार एक पैरा पढ़ने लगाइए। से इससे क्या होगा, एटलीस्ट उनको साइट वर्ड्स याद हो जाएंगे, जो is and the, they, there, what, why, when, ये जो साइट वर्ड्स होते हैं ना, अगेन, लाइक, ये साइट वर्ड्स उनको रेगुलरली पढ़ते पढ़ते आ जाएंगे, इससे बहुत हेल्प मिलेगी। और अगर साइट वर्ड्स आ जाए ना तो समझिए कि sixty to seventy percent problem solve हो गई है। इसके अलावा आपको एक चीज़ करनी है कि आपको उनका कॉन्फिडेंस बूस्ट करना है। सी जब वो lkg में आते हैं वहाँ पे वो फोनिक्स सीखते हैं, जब वो ukg में आते हैं तो बहुत सारी ब्लेंडिंग सीखते हैं, बेसिक ब्लेंडिंग जो होती है C L, F L, G L, P L इस तरह की, या फिर B R, C R, D R ये, या फिर लेटर एस, कॉन्सोनेंट एस की जो कॉम्बिनेशंस होती हैं, S K, S C, S T, ये वाली, और बहुत कुछ सीखते हैं, digraphs सीखते हैं, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। इसके बाद डबल कॉन्सोनेंट सीखते हैं। जब वो grade 1 में आते हैं तो वहाँ पे और बहुत सारी चीज़ें सीखते हैं कि डबल वॉवल्स को किस तरह से पढ़ना है, राइट। फिर जो वॉवल कॉम्बिनेशंस होती हैं ई, ए, ओ, ए, आई, ई, ये कैसे पढ़ना है, ये भी इंपॉर्टेंट होती हैं। तो ये सारी जो बेसिक चीज़ें होती हैं वो सारी वो सीखते हैं, ukg में सीखते हैं, grade 1 में सीखते हैं। एंड बिलीव मी ये बहुत है, ये सारी चीज़ें काफ़ी है उनको English reading सिखाने में। ओनली थिंग इज आपको उनका कॉन्फिडेंस बूस्ट करना है कि जो आपने सीखा है वही चीज़ आपको पढ़ते वक्त वर्ड्स पे अप्लाई करनी है। जब वो वर्ड पढ़ रहे हैं, वो डिवाइड कर रहे हैं पीसेस पीसेस में कि किस तरह से वर्ड को पढ़ना है। तो ये सारी चीज़ें ही काम आती है जब वो पढ़ रहे होते हैं। बस थोड़ी सी आपकी हेल्प चाहिए होती है, आपको साथ बैठना होता है, आपको उनकी हेल्प करना होता है। बस आपको इतना बताना है कि जब वो पढ़ रहे हैं ना तो जो भी उन्होंने सीखा है वही अप्लाई करें। जैसे कि जब वो वर्ड पढ़ रहे हैं, वो वर्ड को डिवाइड कर रहे हैं साउंड्स में और पढ़ने की कोशिश कर रहे हैं, तो आपको बस इतना बताना है कि जो उन्होंने पढ़ा है ना वो अप्लाई करें और उसको डिवाइड ना करें। जैसे कि अगर उन्होंने ब्लेंड पढ़ा है, पी एल एग्जाम्पल, तो पी एल को प ल ऐसे नहीं पढ़ना, प्ल एक साथ पढ़ना होगा, प्ल। तो बेसिक्स रिवाइज करिए और बेसिक्स के साथ ही उनको पढ़ना सिखाइए। प्ल, अगर उन्होंने टी आर उनको नॉलेज है कि ये एक ब्लेंड है तो वो ट्र पढ़ेंगे, तो इसको ट र ऐसे नहीं पढ़ना, ट्र एक साथ पढ़ना है, फिर ई ई का साउंड पढ़ना होगा। तो ब्लेंड्स को अलग अलग नहीं करना। इस चार्ट का नाम है remember not to divide these letters, यानी बेसिक जो उन्होंने पढ़ा है वो याद रखना होगा और उन लेटर्स को स्प्लिट बिल्कुल भी नहीं करना। सो प्ल एक साथ होगा, ट्र एक साथ होगा। इसी तरह से अगर उन्होंने दूसरा किसी वर्ड पढ़ा, दूसरा कोई वर्ड पढ़ा है जिसमें और ब्लेंडिंग है, एफ एल जी एल, तो फ्ल ग्ल प्ल ये एक साथ पढ़ना होगा। Then digraphs में भी टी एच को डब्ल्यू एच को कभी डिवाइड नहीं करना। फ ए इस तरह से बच्चे पढ़ेंगे, फ ए त अर फादर। तो कोशिश करेंगे मे भी थोड़ा प्रोनाउंसिएशन ऊपर नीचे हो जाए, फैदर ऐसा कुछ हो जाए, तो आप है ना साथ थोड़ा सा करेक्शन करिए। तो जब आप एक बार करेक्ट करेंगे, नेक्स्ट टाइम वो पैरा पड़ेगा, दोबारा सेम वर्ड एनकाउंटर करेगा, तो वो करेक्ट कर लेगा अपने आप को, it is father. Next when, right. So digraphs को भी स्प्लिट नहीं करना है। वावल टीम्स, जब भी दो वावल्स एक साथ आते हैं तो वहाँ पे भी उन वावल्स को स्प्लिट करके नहीं पढ़ना है। ये हो गया ग्र, एक तरह की ब्लेंडिंग ग्र। देन इसको कैसे पढ़ेंगे, ई ए। जैसे कि कुछ वावल साउंड्स होते हैं जहाँ पे digraph बन जाता है, जैसे कि ई ए का स्पेशल साउंड होता है ए, सो ग्र ए ग्रेट। कुछ वावल पेयर्स होते हैं जहाँ पे इनिशियल जो वावल है उसका नाम पढ़ना होता है, जैसे कि ओ ए में ओ पढ़ना होता है तो बोट। तो इस तरह से पढ़ने के लिए आप उनको एंकरेज करिए। जो भी बेसिक्स उन्होंने सीखी है वो काफ़ी है उनको रीडिंग सिखाने के लिए। इसके बाद वेरी इंपॉर्टेंट है R control vowel, blends, digraphs and R control vowels, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आर कंट्रोल वावल्स यानी जो ये A R, E R, I R, O R and U R, ये जो कॉम्बिनेशन है आर के साथ वावल की, ये बहुत ज़्यादा देखने को मिलती हैं। तो ये तो ज़रूर सिखाइए कि ई आर को कैसे पढ़ना है, ए आर को कैसे पढ़ना है। नेक्स्ट है साइलेंट ई। साइलेंट ई के जो वर्ड्स होते हैं जिसमें एंड में ई आता है, इसके आगे जो वावल आता है कॉन्सोनेंट से पहले, इसको लॉन्ग पढ़ना होता है, यानी ए को ए ही पढ़ना होता है, फोनिक नहीं पढ़ना होता, ए। इसी तरह से पे ई के आगे जो वावल है इसको आई पढ़ना होगा, साउंड नहीं, लेटर का नेम आई। सो ये बनेगा प्ल एन, राइट। देन ल आइन लाइन, ल आइन लाइन, इस तरह से। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। नेक्स्ट है ग्लूड साउंड्स।
ग्लूड साउंड्स ऐसे साउंड्स होते हैं इंग्लिश में जिसको आपको डिवाइड नहीं करना होता, जैसे कि ओंग, ओंग ये इंडिविजुअल साउंड्स है, अ न ग एक तरह से चिपके हुए हैं ओंग, इनको भी डिवाइड नहीं करना होता। ग्लूड साउंड्स के बारे में अगर आपको पता नहीं है तो प्रीवियस वीडियो देखिए या फिर लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और ऊपर आई बटन में दिया है, वो ज़रूर देखिए, वहाँ पे आपको नॉलेज मिल जाएगी। तो ये सारी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो बच्चे को आती हैं। ओनली थिंग इज आपको उनको बताना है कि किस तरह से वर्ड को पढ़ना है, किस तरह से उनके पास जो ये सारी नॉलेज है, ये सारी चीज़ें अप्लाई करके वर्ड को रीड करना है। और ये जो चार्ट है remember not to divide these letters, ये आपको मेरी वेबसाइट पे मिल जाएगी एज ए गाइडेंस। बच्चों को आप ये बता सकते हैं कि किस तरह से उनको रीडिंग करनी है। तो जैसे मैंने कहा, दो चीज़ें ज़रूर करिए, daily practice, daily each para, कोई एक पैरा को तीन बार मिनिमम पढ़ने लगाइए जिससे वो साइट वर्ड सीखेंगे। और दूसरा, जो बेसिक नॉलेज उनके पास है वही कैसे अप्लाई करना है वो आप उनको बताइए। अगर आपको इन टॉपिक्स के बारे में और जानना है तो चैनल को ज़रूर फॉलो करिए, हर टॉपिक पे आपको वीडियो ज़रूर मिल जाएगी। लिंक सारी वीडियोस की मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी ईच एंड एवरी टॉपिक के, आप देखिए और आपकी भी नॉलेज बढ़ेगी सो that आप बच्चों को पढ़ा सकें। सो ये था आज का video about reading strategy, English word reading strategy, कैसे आप बच्चों की हेल्प कर सकती हैं उनकी रीडिंग इम्प्रूवमेंट के लिए। सो ये था आज का वीडियो। आई होप आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा। हेल्पफुल लगा तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब करें। Happy parenting from Splendid Moms.
Happy parenting from Splendid Moms. Give us a thumbs up if you like the video, subscribe to our channel and hit the bell icon to get the notifications of our latest videos.